चिन में बिद्धैले नौली के छात्र सुकृत चोहान ने जिलावो प्रदेश तर पर अपने स्कूल का नाम रोशन किया है हाली में स्कूल में अयुजद नेशनल स्पेस उलमपियाड में ग्यार्मिक अख्षा के छात्र ने सोलन जिलाद में पहला स्थान हाशिल किया है इतना ही नहीं सुकृत ने स्पेस ओलम्पियाड में प्रदेश में सात्मा स्थान हासिल किया है चिन में बिद्याले में अयोजित कीगे नैशनल स्पेस ओलम्पियाड प्रतियुकता में करीब 500 स्कूलों में भाग लिया था आपको बता दें कि Space Olympiard में जिला में पहला वो परदेश में सात्मा रेंक लेने वाले छात्र सुक्रीत चोहान अब अपरेल माहा में बैंगलूरू में National Aerospace Agency दोरा अयोजित होने वाले कॉन्वकेशन में भाग लेंगे भही अपने स्कूल के चात्र की सुबलब्दी से जहां स्कूल में खुसी का महाल है भही इनके माता पिता भी काफी गौरवंदिक महसूस कर रहे हैं स्कूल के प्रिंसिपल सुबरजीत घोश ने बताया कि हाल ही में उनके स्कूल में ये प्रतुक्ता अयूजित हुई थी जिसमें उनके स्कूल के छात्र ने जिला में पहला वो परदेश में सात्मा स्थान हासिल किया है और अब बे नैशनल एरो स्पेस अजेंसी में आया चुका है वो इस साल हमारे यहां पर एक एक एक्जामिनेशन हुआ था नैशनल स्पेस ऑलिम्पियाड हुआ था जो नवेंबर लास्ट वीक में हुआ था और लेवल वन और लेवल टू हुआ था फेवरुरी फिफ्त को इन दोनों एक्जाम में उसने बहुत अच् उसको मिला है जहां पर 500 से जादा स्कूल इस एक्जामिनेशन में पाटिसिपेट किया था यह अभी इनका लेवल 3 के लिए इनको 10 एप्रिल को बैंगलो यह जाएगा और वहां पर नैशनल एरो स्पेस एजनसी है जहां पर वहां पर इनका कन्वोकेशन होगा हम उमीद करे जैसे इसने स्कूल का नाम रौशन किया है वैसे ही वहां जाके वो प्रदेश का नाम रौशन करें बहुत-बहुत मुबारक है हमारे सारे टीचर्स को और यह पुरा क्रेडिट जो है हमारे टीचर्स और हमारे टीम को हम देते हैं हमारे तरफ से बहीं चात्र सुक्रीत चुहान ने कहा कि उनकी सफलता के पीछे उनकी अध्यापकों का काफी योगदान रहा है जिसकी बिदॉल से जिला में पहला वो प्रदेश में सात्वा सान हाशिल कर पाए है। पर पहुंचा हूँ वो उनकी बदोलत है इसमें हमारे जिला में ही 500 स्कूलों ने आयोजन में भाग लिया था और इस प्रकार में देखता हूँ कि मेरे अध्यापकों ने मुझे इस मुकाम पर पहुंचाया और जिला में पहला सान प्राप्त करने मेरी मदद की इसलिए मैं अ बनकर अपने देश और विश्व के लिए कुछ अच्छा करूंगा धन्यवाद